हेलो फ्रेंड्स यूर वाचिंग यूर चैनल श्री अनन्ता टुटोरियल्स चलिए आज हमनों पढ़ते हैं एडवर्ब के बारे में ठीक है एडवर्ब या क्रिया विशेशट जिसे आप हिंदी में कहते हैं मैंने आपको इसके पहले वाले लेक्टर में पढ़ाया हुआ है क इसी एडवर्ब किसे कहते हैं अब मैं आपको पढ़ा रही हूँ कायंट्स ओफ अफ यह अहां पर जो हम दोपहिंगे वो तक्या पढ़ेंगे रिलेटिव में शमौन वजक्शव ह और Já त्योक्त शब्दों की और इंगित करते वे कब, कहां और क्यों बताता है, ठीक है, जैसे when, where और why, इंग्लिश में बोला गया, उसका आप example लीजे जिससे आपको और clear हो जाएगा, अब adverb of time की बात कर रहे है, अगर time की बाते हो रही है, तो यह वाला आपका sentence विल्कु सही रहेगा, ठीक है, अब यहां पे पूछ रहा है, when, clear हो गया, when मतलब कब, this is the city where Sona will meet again, अब यहां पे है, place के बारे में बता रहा है, अब कहां पे where, मतलब कहां पे, तो इनोंने क्या बोला, की पहले तो बताया time के बारे में, अब बताया है इनोंने place के बारे में, next हम देखेंगे reason why, जो हमने आपको बताया हुआ है पहले, तो why से कैसे इसका निकल की आया, this is the cause दिवेश डिड नॉट गो ठीक है तो यहां पर आपने कर दिया रेजन का एक एक्जाम्बिल दिया ठीक है next क्या हो जाएगा integrative adverb integrative adverb प्रश्न वाचक यह तो आपका clear है यह प्रश्न वाचक जब तक आप sentence नहीं देखेंगे आपको clear नहीं होगा कि वाके की शुरुवात में कैसे आया तो इसका sentence क्या हो पाएगा यहां पर पहले तो आप देखिए कौन कौन से शब्दें जो वाके के शुरुवात में आते हैं तो how for, how many, how much, when, etc. यह सारे आपके आते हैं अब आप इसका example देखेंगे where is she, why nothing is said, how many girls are there in P.U. class तो इस तरह से आप सारे sentence को देख सकते हैं अब यहां पर मैं आपको बताऊंगी कि Adverb का जो यूज़ किया जाता है, ठीक है, किस प्रकार से बनाए जा सकते हैं और भी Adverb किसी आप कोई भी word लेते हैं तो उसे change करने के लिए आता है ना कि इसे Adverb में change करिए noun है तो उसे Adverb में change किया, यह Adjective है तो कैसे change किया, तो इस तरह से जितने भी changes होते हैं कैसे किये जाते वो मैं आपको बताऊंगी तो यहां पर क्या है formation of adverb कुछ शब्ड ऐसे होते हैं जिने कभी adjective कभी adverb की तरह प्रयोग किया जाता है तो बाग कि में उसकी इस्तिती को देखते वे एड़र किस प्रकार से बनाए जाते हैं वो हम लोग यहां पर देखेंगे from adjective अब विशेशर से कैसे ठीक है तो kind है kind, beautiful, quick, regular, ready, nice यह सबाब के क्या है विशेशर है इसको हमने कैसे change किया kind से kindly हो गया beautiful, beautifully, quick, quickly, regular, regularly, ready, readily, nice, nicely okay अब clear हो गया होगा आपको next आप क्या देखेंगे from nouns and adjectives अब यहां पर जो words आते हैं कौन-कौन से आते हैं yesterday, meantime, otherwise, sometime, etc. ऐसे बहुत सारे words होते हैं जो आप ले सकते हैं next क्या है? from compounded prepositions अब इसमें कौन-कौन से words है? there with, there of, there on, there by, etc. here with, here by, here after, here in, etc. henceforth, hence forward, forward, etc. इस तरह के जितने भी आपके words हैं वो सब इसके अंतर करता हैं next आप क्या देखेंगे? from adverb when joined by and, again and again, off and on, over and above, now and then, etc. इस तरह से आपके जितने भी words हैं वो क्या हुए आपके formation of adverb हुए? किस तरह से आप adverb को change करते हैं? उसको adverb लाने के लिए किस तरह से change कियाते हैं? वो आपने यहां पे देखा I hope कि आपको आज इतना समझ में आया होगा, मैं lecture को ज्यादा बड़ा नहीं करूंगी जिससे आपको confusion हो जाए इसके next lecture में आपको मैं बताऊंगी कि position of adverbs, बाक में क्लिया विशिशर का इस्थान कहां पे आप यूज करते हैं? कहां किस तरह से यूज किये जाते हैं? तो इससे आपको और clear हो जाएगा आपके जो exam होते हैं, competition level के और इस तरह की जितने भी exam होते हैं उसमें आपको बिल्कुस clear समझ में आ जाएगा कि किस तरह से इसके adverb की position क्या होती है? कहां पे लगता है? इससे आपके question जो होगे उसके answer आप easily दे पाएंगे clear? तो आप इसको अच्छे से पढ़िए, comment section में आप लिखिया, आपको कुछ समझ में आता है, तो आप उसमें बताईए, नहीं समझ में आता है, तब भी बताईए, और bell icon के दवाई, जिससे की जितने भी आगे मैं lecture आपको बता रही हूं, दे रही हूं, आपका पता चलता रहे, आपको clear होता रहे, ठीक है? और अपने friends क को भी यह आप share करिए, और उनसे भी बोलिए subscribe करें चैनल को ताकि जितने वीडियो में डाल रही हूं, तो घर बैटे वो भी इसका benefit उठाए, ठीक है? ओके, बाबाई